हमें अपना प्यार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति jyotish disha satya ki raah।
नमस्कार, श्री कृष्णा श्री राधे। बहुत बहुत स्वागत है आप सबका आपके बेहद खास कार्यक्रम jyotish disha satya ki raah में। मैं हूं आपका AstroFriend Santosh Santoshi और आज एक स्पेशल विषय के साथ उपस्थित हो गए हैं हम आप सबके सामने। विषय एक ऐसे ग्रह के बारे में जो बहुत बड़ा चोर ग्रह है, एक ऐसे ग्रह के बारे में जो आपकी आंखों से सुरमा चुरा ले लेकिन आपको एहसास ही ना होने दे। एक ऐसा ग्रह जो बहुत भयानक कलाकारों का मुखिया कहा जाता है, लेकिन आज उसकी कलाकारी पर चर्चा नहीं करेंगे। आज कलाकारी के विषय से अपनी बात को हम वेटेज देंगे, एक सहारा देंगे। एक ऐसा ग्रह जो चोरों का सरदार है। जी हां, आज चर्चा बुध नामक ग्रह पर। एक केस हमारे पास आया अभी रिसेंट, जिसको देख करके हम बहुत चौंक से गए, आश्चर्यचकित हो गए, बहुत ज़्यादा विस्मृत हो गए। केस पति पत्नी के संबंधों को लेकर था। लगभग 25-26 साल का संबंध दो बालिग होते बच्चों को लेकर के पत्नी अलग होने का निर्णय लेती है। उसके जीवन में किसी अन्य का प्रवेश हो गया था, जिसको मुक्त कंठ से वो सहर्ष स्वीकार करती है। स्वीकारोक्ति के बाद कुछ शेष नहीं बचता है। एक इसमें कहा क्या जा सकता है, व्यक्ति विवश होता है अपने ग्रहों के आगे, और अगर हम व्यवहारिक ज्ञान की बात करें तो अपने प्यार के आगे। एक गीत की एक पंक्ति है, दिल पर किसका जोर है प्यारे, दिल के आगे हर कोई या हारा, अरे वो मेरे यारा करके है। तो अब हो गया हादसा, यही से हमारा विषय हमें मिल जाता है कि किस ग्रह से अभी इतना बड़ा कदम, आपको क्या लगता है कि कोई भी इंसान जो दिमाग से सही है क्या उठा सकता है आसानी से? कितनी बड़ी प्लानिंग हुई होगी, कितने वर्षों से ये केस चल रहा होगा और अचानक से फिर ये डिसीजन हो गया, ये निर्णय हो गया कि अपने 25 वर्ष के दाम्पत्य जीवन को साइड करके और फिर हम बच्चों को लेके अलग हो जाएं और फिर से एक नई ज़िंदगी की शुरुआत करें, या अपनी जो उछलती कूदती ख्वाहिशें हैं उन ख्वाहिशों को पूरा करें। हम शब्दों पे जाइएगा, उछलती कूदती ख्वाहिशें। एक झटके में आज हम उस बेचारे पति के भाव को महसूस करवाना चाहता हूं जिसकी स्त्री अब पत्नी नहीं है, जिसकी स्त्री 25 वर्ष देने और लेने के बाद इस प्रकार का निर्णय थोप कर चली जाए। क्या कहेंगे आप? क्या कहा जा सकता है इसे? इसे क्या कहा जा सकता है? देखें, अब अगर हम ज्योतिषी बन जाएंगे तो एक शब्द में हम इस चैप्टर को क्लोज कर देंगे कि भैया ग्रहों का खेल है। लेकिन उस ज्योतिषी के साथ साथ हम एक पति भी हैं, ज्योतिषी के साथ साथ हम एक सहृदय मानव भी हैं, ज्योतिषी के साथ साथ हम आप सब जैसे भी हैं। ज्योतिष हमको थोड़ा सा हटके बनाती है। बहुत सारे केसेस इस प्रकार के आए थे, लेकिन ये केस थोड़ा सा मुझे अंदर तक झकझोरा और एक पति के रूप में मैं उस दर्द को महसूस कर सकता हूं और मैंने किया। बहुत स्पष्ट जानिएगा मित्रों, यह हादसा किसी के साथ भी हो सकता है। इसमें पति बेचारा बनकर आया था। तमाम ऐसे केसेस आए हैं, मैं स्थान और जगहों का नाम नहीं लूंगा, विषय को उठाऊंगा। एक केस काफी पहले मेरे पास आया था जिसमें एक स्त्री जो सौंदर्यशालीनता में अप्रतिम थी, दमकता चेहरा था, करीब बासठ वर्ष की अवस्था थी, लेकिन देखने में कोई पैंतीस चालीस से ज़्यादा नहीं कहेगा, इतना मेंटेन प्रकृति ने उनको अनुपम सौंदर्य दिया था। बहुत बड़े व्यवसाय की मालकिन थी और उनका हृदय एक उनके कार्यक्षेत्र में काम करने वाले कारीगर पे आता है और वो महिला 18 वर्ष की एक नादान बच्चे की तरह, लड़की की तरह बिलखते हुए हमसे कहती हैं कि हम ना पति को छोड़ पा रहे हैं, ना हम इस लड़के को छोड़ पा रहे हैं।
उसके साथ विदेश की यात्राएं किया व्यापार के ही सिलसिले में, लेकिन उद्देश्य साथ बिताना था, वक्त बिताना था। तमाम ऐसे ऐसे केसेस आते हैं जिन पे मैं खुल के चर्चा करना चाहता हूं, जिससे चीज़ों को सही तरह से समझा जा सके कि जीवन में किस प्रकार की स्थिति कभी भी आ सकती है। मैं एक ऐसा इकलौता एकमात्र ज्योतिषी कहिए या दोस्त कहिए हूं जो चीज़ों को बहुत अलग चश्मे से देखता हूं, बहुत अलग ऐनक से देखता हूं, बहुत अलग निगाहों से देखता हूं। एक हृदय मेरा कहता यह भी है कि भैया जो मर्जी कर लो, लेकिन कुछ तोड़ो मत, कुछ बिखरने ना दो, क्योंकि जब बिखरता है कुछ, जब टूटता है कुछ, तो कई प्रभावित होते हैं, जिसमें नादान और मासूम बच्चे भी होते हैं। आखिर उनकी क्या खता है? ठीक है, प्रारब्ध है, उनका भोग है, लेकिन खता क्या है? वो बच्चे पिता का सुख नहीं पा रहे हैं, माँ के साथ हैं, अधूरापन और पूर्णता वहां पे भी है। माँ का आचरण क्या संस्कार दे रहा है बच्चों को, ये भी किसी से छुपा नहीं, और ये बात वो माँ भी तो बहुत अच्छी तरीके से जानती होगी। दोनों चीजों में मैं आता हूं। अगर किसी भी पुरुष की कुंडली में, now come to the point, come to the subject, यदि किसी भी पुरुष की कुंडली में सप्तम भाव का संबंध बृहस्पति के साथ एवं पीड़ित बुध के साथ, पीड़ित शब्द अनिवार्य है, बृहस्पति और पीड़ित बुध के साथ होगा तो उसकी पत्नी गुप्त रूप से कहीं अन्यत्र इन्वॉल्व हो सकती है, जो कि समय पर शनि आदि के भी प्रभाव और सूर्य पर प्रभाव आदि होने के कारण उस चीज को सीना जोरी से स्वीकार करेगी और जो करना है कर लो, हम तो भैया ऐसे ही रहेंगे, कर लो जो करना है। चोरी से किसी भी प्रकार के कृत्य को करने की प्रेरणा बुध नामक ग्रह देता है। चोरी से आपके अंदर चोरी का भाव जो भी है, जान के ताज्जुब होगा, it's not Saturn, it's Mercury. जो भी चोरी का भाव है, चाहे मालिक से चार रुपया चुराना, चाहे पति से उसके पर्स से दो रुपये निकाल लेना, चाहे माँ पिता से किसी से भी, मम्मा डैडा डैडी से आप चोरी से छुट्टी लेकर के और फ्रेंड की पार्टी में जा करके और कहीं और चले गए, बॉयफ्रेंड के पास चले गए, गर्लफ्रेंड के पास चले गए, जो भी चोरी, जहाँ पर भी चोरी शब्द आया, जहाँ कुछ सिक्रेसी आई, जहाँ कुछ सीक्रेट आया, जहाँ कुछ हिडन हुआ, वहाँ पर बुध। तो हुआ चोरों का सरदार, उसका नाम है ग्रहों में बुध। आप शोध करिएगा, ये मेरा शोध पूर्ण हो चुका है।
बोलो सियावर रामचंद्र की जय। समय भी हो रहा है आपसे विदा लेने का। अब इसका कोई इलाज उलाज मत पूछना भैया, इसका कोई इलाज उलाज नहीं है। जो है वो है और फैक्ट है, जो है वो है और फैक्ट है। अब हल आप लोग सोच रहे होंगे कि मैं हल बताऊं कि ऐसी पत्नी को सुधारा कैसे जाए, ऐसे ग्रह को ठीक कैसे किया जाए, इसका इलाज क्या किया जाए। तो मेरे मित्रों, होनी नहीं टल सकती। जब आप ज्योतिषी से होनी को टालने के लिए दबाव बनाते हैं तो आप ज्योतिषी को लालची बना देते हैं कि ले भैया पत्थर लटका ले। एकाक मिले तो ऐसे हैं कि हकीक वकीक की माला जो दस दस रुपए की आती है उसको हज़ार हज़ार में बेच देते हैं। अरे माँ का दूध पिए हो तो कंसल्टेंसी बेचो ना, इक्यावन हज़ार रुपया फीस लो, डंके की चोट पे लो, कुछ यूनिक होगा तो इक्यावन हज़ार दे के आदमी जाएगा तुम्हारे पास कुंडली दिखाने। अब ये क्या है साला, फ्री में तुम कुंडली देख रहे हो और इधर से पत्थर चेप रहे हो ज़बरदस्ती, डरा के धमका के, ये योग ये योग ये योग। Very bad, no no. ज्योतिष बताता है, समझाता है, ये नहीं ऐसे, ऐसे नहीं ऐसे। तो बस यही सारी चीज़ें हैं, ध्यान दीजिएगा। शुक्रिया, धन्यवाद। कोई इस तरह का केस आए तो छोटा मोटा वशीकरण का प्रयोग कुछ किया जा सकता है, हल्का फुल्का, लेकिन वापस आने और सुधरने का योग हो तो किया जाए। अगर कोई महागंदा रहेगा तो कहाँ से योग वोग कुछ नहीं, फिर वहाँ से भैया एक बार में जय राम जी की निकल लो, हट लो। शुक्रिया, धन्यवाद। खुश रहिएगा, प्रसन्न रहिएगा। और हाँ, बहुत बहुत आभार, आप लोग सुबह के राशिफल वाले कार्यक्रम को साठ हज़ार से ज़्यादा पर डे का व्यूज़ देने लग गए। बहुत शुक्रिया आप सबके इस प्यार के लिए। ये प्यार यूँ ही बनाए रखिएगा। बहुत जल्द हम लोग दस लाख होने जा रहे हैं और दस लाख होने की खुशी हंड्रेड परसेंट हम लोग बहुत अच्छे से सेलिब्रेट करेंगे। हंड्रेड परसेंट बहुत बेहतरीन एक मीट तैयार करेंगे, एक मीटिंग तैयार करेंगे कहीं पर, और बहुत जल्दी। शुक्रिया, धन्यवाद, नमस्कार, श्री राधे। हमें अपना प्यार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा।
आचार्य संतोषी जी के आगामी कार्यक्रम इस प्रकार है।
अधिक जानकारी व अपॉइंटमेंट के लिए संपर्क करें double nine one zero two nine one eight five zero और double nine double nine zero two four zero double nine.